पहाडियों और हरीब्री हरियाली के बीच बसे एक छोटे से शहर में लीला नाम की एक युवा लड़की रहती थी। वह दस्वी कक्षा में एक मेधावी और जिग्यासु छात्रा थी और अपने प्यारे माता-पिता के साथ शांतिपूर्ण जीवन जी रही थी। वह जहां रहती थी वह एक पुराना शहर था, इसमें कई जीनशीर्ण तूटे हुए घर थे, जिन्हें वर्षों से छोड़ दिया गया था। अधिकांश नगरवासी नए अधिक आधुने घरों में चले गए, जिससे पुरानी इमारते समय के साथ धहने लगी। जीनशीर्ण मकानों के बीच एक पुरानी कॉलनी थी जो विशेश रूप से भयानत आकर्शन रखती थी। इस पुरानी कॉलनी के भीतर एक पुराना कुआ था। यह कुआ क्शेत्र के सभी कुओं से अधिक गहरा था और उचे, प्राचीन पेडों से घिरा हुआ था। अंधेरा कुए से निकलता हुआ प्रतीत हो रहा था और यह सभी के द्वारा उपेक्षिद और भुला हुआ खडा था। कुछ समय से पुराने कुए की गहराई से निकलने वाली अजीब आवाजों के बारे में पूरे शहर में अफवाहे फैल गई थी। भयानक आवाजों की फुसफुसाहट हवा में फैल गई, जिससे शहरवासियों के दिलों में अजीब सा डर बैट गया था। किसी ने भी कोए के करीब जाने की हिम्मत नहीं की क्योंकि आवाजों में रहस्य और पूर्वा भास का भाव था। एक दिन शहर के बाहरी इलाके की खोच करते हुए लीला ने खुद को पुरानी कॉलनी के पास पाया। इलाके में फैले अंधेरे और खालीपन से लीला को घबराहट होने लगी। लेकिन उसके साथ उसका वफादार पालतू कुत्ता रौकी भी उनके साथ था। जिग्यासा और घबराहट के मिश्रण से प्रेरित होकर वे एक साथ सावधानी से पुराने कुए की ओर जाने लगे। अचानक एक भयावा आवाज सन्नाटे को चीर्ती हुई गुजरी जिससे लीला और रौकी दोनों अपनी अपनी जगह में स्थिर हो गए। आवाज अजीब थी और ऐसा लग रहा था कि यहाँ एक ऐसे वजन के साथ गूज रही है जो किसी की भी धड़कन को बढ़ा सकता है। लीला के मन में प्रश्न उमर पड़े। यह किसकी आवाज हो सकती है। क्या उसे रौकी के साथ सुरक्षित भाग जाना चाहिए या उसे छिपकर धैर्यपूर्वक निरिक्षन करना चाहिए। एक पल के लिए सोचने के बाद लीला ने अपना सयम बनाय रखने और थोड़ी देर इंतजार करने का फैसला किया और चुपचाप छाया से देखती रही। रौकी को भी हवा में डर का एहसास हुआ और उसने भौकना बंद कर दिया। उसकी आखे उत्सुकता से इधर उधर घूम रही थी। लीला और रौकी दबेपाव आवाज के करीब आएं, उनके दिल जोरों से धड़क रहे थे। कद्मदर्गदम वे अंधेरे में भटकते रहे। ध्यानपूर्मक दरावनी आवाजों के स्त्रोत की और अपना रास्ता बनाते रहे। आवाज तेज हो गई, जिससे उनका डर और भी गहरा हो गया। संभावित खत्रे के विचार उनके मन में घूमते रहे। लेकिन उनकी जिग्यासा ने उन्हें आगे बढ़ा दिया। आखिरकार वे कुए के किनारे पर पहुँचे। गहराई में जाकते हुए भयानत अंधकार के कारण उनकी दृष्टी बाधित हो रही थी। उन्होंने किसी भी हलचल का संकेत पकड़ने के लिए अपने कानों पर जोर डाला। कुए की गहराई से गुंजती हुई आवास तेज हो गई। जब वे किनारे पर खड़े थे, तभी अचानक जंगल से एक मादा उल्लू निकली, जो खूपसूरती से कुए की ओर बढ़ रही थी। लीला और रौकी विस्मय से देखते रहे जब उल्लू आवास के स्त्रोत के पास पहुँचा। उनकी आखों के सामने रहसे खुलने लगा। जैसे ही लीला की नजर उल्लू मदर पर पड़ी, वह कुए की ओर कूद रही थी, जिससे एक दिल छू लेने वाला द्रिश्य सामने आया। कोई के किनारे बसे तीन प्यारे उल्लू के बच्चे बेसबरी से अपनी मा की वापसी का इंतजार कर रहे थे। यहां उनकी चीखे थी जो पुरानी कॉलनी में गूंज उठी थी, जिससे कुछ अधिक भयावा होने का भ्रम पैदा हो गया था। राहत और खुशी से अभिभूत होकर लीला ने कहा हे भगवान। यहां कितना प्यारा है। रहस्यमय आवाजों के पीछे की सच्चाई का एहसास होते ही उसके चहरे पर मुस्कान फैल गई। पुराना कुआ इस उल्लू परिवार के लिए घोसला बनाने का स्थान बन गया था और उनकी चीखे बस उनकी मा का ध्यान आकरशित करने के लिए थी। अगले दिन स्थिती की नई समझ के साथ लीला ने उल्लू परिवार पर अपनी दयालुता बढ़ाने का फैसला किया। उसने कुछ भोजन पिकठा किया। ध्यान से स्वादिष्ट निवाले चुने और उन्हें कुए के पास रख दिया जहां मा उल्लू उन्हें आसानी से धून और पुना प्राप्त कर सकती थी। लीला और रौकी पीछे हट गए और चुकचाप मा उल्लू को पास के पेडों से नीचे उड़ते हुए देखा। वह सदभावना के संकेत को स्वीकार करने से पहले सावधानी से भोजन के पास पहुँची। और उसका निरिक्षन किया। इस बात से संतुष्ट होकर की भोजन सुरक्षित था। उसने तेजी से उसे अपने पंजों में इकठा किया और वापस अपने घोसले की ओर उड़ गई। लीला खुशी और संतुष्टी की जबरदस्ट भावना महसूस करने से खुद को नहीं रोक सकी। कोई की आवाजों का रहस्य सुलज गया था। को शांती मिली थी। उस दिन के बाद से लीला उल्लू परिवार के साथ अपनी मुलाकात और उस रहस्य को हमेशा याद रखती थी। और इसलिए पुरानी कॉलनी में परित्यक पुआ छोटे शहर के लोगों के लिए दर और घबराहट के बजाए आकर्शन और आश्चर्य का स्थान बन गया। लीला की खोज की कहानी पूरे समुदाय में फैल गई और अपने पीछे करुणा और समझ की विरासत छोड़ गई। अगर आपको मेरी कहानिया अच्छी लगती हो तो कमेंट करके जरूर बताईएगा। और मेरे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब लाइक, शेर करना मत भूलना.